हेलो दोस्तों, नमस्कार। Study Portal में आप सबका स्वागत है। मैं आपका साथी और गाइड डॉक्टर विजय। दोस्तों, आज हम यूपीएससी के बारे में पढ़ेंगे, यूपीएससी के चेयरमैन के बारे में, इसके सदस्यों के बारे में, यूपीएससी किस तरीके से काम करता है, क्या-क्या इसके कार्य होते हैं, कैसा इसका स्ट्रक्चर और संगठन होता है, इन चीजों पर एक बार हम डिस्कस करेंगे। स्क्रीन पे जिस इंसान को देख रहे हो आप लोग, ये डॉक्टर PRADEEP KUMAR JOSHI हैं, जो यूपीएससी के नए नवेले चेयरमैन हैं, यानी यूपीएससी के चेयरमैन के रूप में इन्होंने हाल ही में ओथ लिया है। यूपीएससी के बारे में चाहिए जानते हैं और डॉक्टर PRADEEP KUMAR JOSHI के बारे में भी समझते हैं कि कैसा इनका कार्यकाल अब तक का रहा है। Joshi has joined the UPSC as its member on May 12 2015, यानी 12 मई 2015 को डॉक्टर PRADEEP KUMAR JOSHI ने एज ए मेंबर यूपीएससी यानी यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन को ज्वाइन किया था। 7 अगस्त 2020 को हाल ही में he was administered the oath of office and secrecy by Arvind Saxena, the outgoing chairman of the UPSC. 7 अगस्त 2020 को उन्हें यूपीएससी के चेयरमैन के रूप में शपथ दिलाई गई है अरविंद सक्सेना के द्वारा, जो हाल ही में यूपीएससी के पद से रिटायर होकर के जिनकी जगह डॉक्टर PRADEEP KUMAR JOSHI को मिली है। उसके साथ साथ अगर देखें तो UPSC new chairman doctor PRADEEP KUMAR JOSHI will have a tenure till April 4 2022। 4 अप्रैल 2022 तक डॉक्टर PRADEEP KUMAR JOSHI का कार्यकाल रहेगा यूपीएससी के चेयरमैन के रूप में। Prior to joining the UPSC, UPSC को ज्वाइन करने से पहले he was the chairman of Chhattisgarh Public Service Commission, यानी यूपीएससी ज्वाइन करने से पहले एज ए मेंबर 2015 में, उससे पहले वो छत्तीसगढ़ पब्लिक सर्विस कमीशन के चेयरमैन भी थे और उसके साथ Madhya Pradesh public service commission के भी वो चेयरमैन रहे हैं, ये ऑफिशियल स्टेटमेंट के अनुसार कहा गया है। He also served as the director of National Institute of Education Planning and Administration, यानी एनआईईपीए के भी वो डायरेक्टर रह चुके हैं। In his illustrious academic career, अपने बहुत सुहाने और अच्छे कार्यकाल के दौरान, एकेडमिक कैरियर के दौरान, Professor Joshi taught more than 28 year as the post graduate level. 28 सालों तक वो पोस्ट ग्रेजुएट लेवल तक वो पढ़ा चुके हैं and held many important position in various policy making, और बहुत सारी नीति निर्माण प्रक्रियाओं में एकेडमिक और एडमिनिस्ट्रेशन लेवल पर उनका बड़ा एक अच्छा पोजीशन रहा है, ये भी कहा जाता है। एट प्रेजेंट वर्तमान में बात करेंगे तो भीम सिंह बस्सी, भीमसेन बस्सी Air marshal A S Bhosle जो रिटायर्ड हैं, Sujata Mehta, Manoj Soni, Smita Nagaraj, M Satyavati, Bharat Bhushan Vyas, TCA Anant and Rajiv Nayan Chaubey are the member of the UPSC वर्तमान की अगर बात की जाए तो। तो इसके साथ साथ दोस्तों यूपीएससी की अगर बात करेंगे तो ये सबसे मेन काम सिविल सर्विस के एग्जाम लेता है। सिविल सर्विस एग्जाम ये लेता है ईयरली। पहले आपका इसका प्री होगा, फिर इसका मेंस होता है और उसके बाद इसका इंटरव्यू होता है। दोस्तों जब इंग्लैंड का भारत के ऊपर अंग्रेजों का राज था तो उस समय ये शुरुआत की गई थी कि कोशिश ऐसी की जाए कि भारत के अंदर सिविल सर्विस बॉडी के रूप में बनाया जाए। आ, अब बात करें 1874 के आसपास उस समय प्लानिंग की गई, फिर एक साल के बाद संगठन बनाया गया और धीरे-धीरे करके परीक्षाओं की प्रक्रिया शुरू की गई। आज वर्तमान में आप देखते हैं तो यूपीएससी भारत के अंदर सेंट्रल लेवल के ऊपर सभी पदों को भरता है, चाहे वो यूपीएससी के एग्जाम लेने की बात हो, चाहे वो एनडीए जैसे एग्जाम की बात हो, चाहे वो सीडीएस जैसे एग्जाम की बात हो, तमाम ऐसे एग्जाम यूपीएससी के द्वारा लिए जाते हैं।
ऑल ओवर इंडिया में और।
इंडिया में हमारा study material KVS, NVS, DSSB, CTET सभी के लिए आपको पूरे भारत में पहुंचाया जाता है। इस तरीके के बुकलेट के पूरे सेट होते हैं जिसमें जनरल पेपर प्लस सब्जेक्ट सबका मटेरियल होता है। आप इस नंबर पर कॉल करके या व्हाट्सएप पर मैसेज करके उसको ऑर्डर कर सकते हैं। आप कौन से एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, आप अपना नाम, आपका सब्जेक्ट कौन सा है, आपका सिटी कौन सा है और आपको एग्जाम कौन सा देना है, ये चीजें लिख करके इस नंबर पर व्हाट्सएप कर दीजिए। समय समय पर इंफॉर्मेशन आपको मिलती रहेगी। धन्यवाद, शुभकामनाएं।